नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड आपका Complete Syllabus क्या रहेगा, साथ ही Exam Pattern क्या रहेगा। तो आपके जो भी डाउट है Syllabus से रिगार्डिंग और Exam Pattern से, वो सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों, जिन बच्चों को अभी तक पता नहीं है कि आपका हिमाचल प्रदेश में बीएससी नर्सिंग का एग्ज़ाम है वो हर साल HPU के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता था, लेकिन इस साल से आपका जो एग्ज़ाम कंडक्शन बॉडी है वो चेंज हो चुकी है। अब की बार से आपका AMRU Atal medical research university के द्वारा एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। तो मैंने पहले के वीडियो में भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी है। तो अगर आपको हिमाचल प्रदेश बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड कोई भी इश्यू है तो प्लेलिस्ट में जाके आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। मैंने हिमाचल प्रदेश बीएससी नर्सिंग की एक प्लेलिस्ट बना रखी है। तो दोस्तों, AMRU के अभी एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनगोइंग है, तो आप अभी 21 और 22 सेशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे Complete Syllabus और Exam Pattern के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले आपके Exam Pattern की बात करें तो आप इसके ऑफिशियल प्रोस्पेक्ट में भी सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। तो आपका जो पेपर रहेगा उसमें आपका जो 11th और 12th NCERT based complete syllabus आने वाला है, जिसमें आपका PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY ये तो कंपलसरी हैं। इसके अलावा आपका जनरल नॉलेज का और English का पोर्शन भी इसमें आने वाला है। तो आपका ये जो एग्ज़ाम होगा वो 100 मार्क्स का होने वाला है। 100 मार्क्स का 2 आवर्स का आपको समय दिया जाएगा। और एक आपके ये था कि सर इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, तो दोस्तों इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आप पूरे के पूरे 100 क्वेश्चन हैं वो आपको अटेम्प्ट करने हैं। और जैसा कि आप सभी को पता है कि जो गवर्नमेंट की सीट है वो केवल 120 ही सीट है। गवर्नमेंट की दो ही कॉलेज में गवर्नमेंट की सीट है। Seat Matrix के रिगार्डिंग मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको प्राइवेट और गवर्नमेंट की सारी सीट्स और उनकी फ़ीस कितनी है वो सारी आपको डिटेल्स में बता रखी है। तो इसमें आपको 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा, 100 क्वेश्चन आने वाले हैं। 100 क्वेश्चन को दोस्तों इसमें डिवाइड किया गया है आपके Syllabus के अकॉर्डिंग। तो ये आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे दोस्तों। अब इसके Syllabus की बात करें तो दोस्तों Syllabus है वो आपका रहेगा PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY, ये आपका 11th और 12th NCERT based रहने वाला है। और नेक्स्ट अगर बात करें English और जीके, तो English और जीके का पोर्शन है वो 25 मार्क्स का आपका रहेगा, इसमें आपके 25 क्वेश्चन आएंगे। और जीके आपका रहने वाला है 10 नंबर का, और English का पोर्शन रहेगा वो आपका रहेगा 15 नंबर का। तो 15 और 10 25 क्वेश्चन आपके जीके और English से आएंगे। और जो 75 रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आपके PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY से आएंगे। हर एक क्वेश्चन का जो मार्क्स है वो आपका एक मार्क्स का हर एक क्वेश्चन रहेगा।
तो दोस्तों आपको 120 जो सीट है गवर्नमेंट की, अगर आपको उसमें एडमिशन लेना है तो आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी होगी, क्योंकि आपके पास में समय बहुत ही कम बचा है। वन मंथ का आपके पास में समय है, तो उस वन मंथ के समय में आप किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करें कि आपको जो गवर्नमेंट सीट है वो ईजिली मिल जाए। तो उसके लिए दोस्तों मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो ई बुक्स प्रोवाइड करवा रखी है। एक आपकी कंसेप्चुअल जो आपकी सब्जेक्टिव ई बुक है वो पूरी उसमें थ्योरी मिलेगी, और सेकंड ई बुक है वो आपकी है OBJECTIVE. तो अगर आप उन दोनों ई बुक्स को अच्छे से फॉलो कर लेते हैं वन मंथ में, तो दोस्तों मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कहता हूँ, अगर हिमाचल प्रदेश की बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट सीट है वो आपको मिल जाएगी। उन दोनों ई बुक्स से एक भी क्वेश्चन आपको बाहर से नहीं देखने को मिलेगा। तो वो दोनों ई बुक है वो आपकी PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY, ये आपके 75 जो क्वेश्चंस हैं 75 मार्क्स के, इनको कवर करती है। English के लिए दोस्तों आपको ग्रामर है वो फॉलो करनी है, और जीके के लिए आपको ज़्यादा फोकस करना होगा वो करंट अफेयर के लिए। तो जीके की ई बुक है हिमाचल प्रदेश बीएससी नर्सिंग के लिए, मैं जल्द ही आपको ई बुक फॉर्मेट में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो दोस्तों जो स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जा रहा है ये केवल आपको ई बुक फॉर्मेट में ही मिलेगा। ये पेपर बैक आपकी जो ई बुक्स है उस फॉर्मेट में आपको डिलीवर नहीं होगा। आप ई बुक फॉर्मेट में इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप चाहे अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में, कहीं भी आप जाएँ वहाँ आप रीड कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ई बुक का एक ये फ़ायदा रहता है कि आप चाहे कहीं भी अपने रिलेटिव में जा रहे हो, कोई मेरे शादी अटेंड करने जा रहे हो, कोई फंक्शन में हो, आपके मोबाइल में अगर ई बुक है तो आप उसको अच्छे से दोस्तों रीड कर सकते हैं और आपको कहीं भी कैरी करके ले जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल में डिजिटल फॉर्मेट में इसको रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों जो PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY की दोनों ई बुक है उन्हें आप ज़रूर अवेल कीजिए, क्योंकि उनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। और आपको जीके और English इन दोनों ई बुक का लिंक भी आपको जल्द ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, तो आप उन्हें भी अवेल कर सकते हैं। और दोस्तों PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY का आपका एक भी क्वेश्चन इन दोनों ई बुक से बाहर नहीं आने वाला। जैसे कि आप सभी को पता है 11th और 12th NCERT based आपका Syllabus आएगा। अब इन दोनों ई बुक को आप किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, तो दोस्तों इन दोनों ई बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ये दोनों English लैंग्वेज में हैं, इसमें आपका Complete Syllabus कवर होता है, जिसमें आपका 11th और 12th NCERT based है। ये ई बुक है वो आपकी OBJECTIVE ई बुक है और ये आपकी है थ्योरेटिकल, जो कंसेप्चुअल ई बुक है वो है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सब्जेक्टिव ई बुक है जिसमें थ्री इन वन तीनों सब्जेक्ट है, PHYSICS है, CHEMISTRY है और BIOLOGY है। ये आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए एनएफ है दोस्तों, इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। और आपका जो OBJECTIVE ई बुक है दोस्तों ये है आपकी, जिसमें PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY तीनों सब्जेक्ट इसमें कवर होते हैं। तो आप दो इन दोनों ई बुक को जरूर अवेल कीजिए, दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। अब आपको दोस्तों इसमें किस तरीके से आप इसको परचेज कर सकते हैं, तो जैसे आपको ऑब्जेक्टिव ई बुक आपको अवेल करनी है तो ऑब्जेक्टिव ई बुक के लिंक पर आपको क्लिक करना है। और मेरा यही कहना, आप दोनों ई बुक को अवेल कीजिए। दोनों की लैंग्वेज दोस्तों English रहेगी, हिंदी में आपका पेपर आने वाला भी नहीं है, English लैंग्वेज में ही आपका पेपर आएगा, तो आप English में इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। अब इसमें आपने जो ऑब्जेक्टिव ई बुक वाले लिंक पे क्लिक किया है तो जैसे ही लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने एक इंटरफेस ओपन क्या आएगा। इस इंटरफेस में दोस्तों आपको यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स में दिया गया रहेगा, जिसमें आपको Syllabus भी रहेगा। आप अगर नीचे जाके देख सकते हैं कि इसमें आपको Syllabus है वो कौन-कौन से टॉपिक हैं वो कवर किए गए हैं, तो ये भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जिसमें आपके 11th और 12th NCERT based physics, chemistry और BIOLOGY का Complete Syllabus इसमें टॉपिक वाइज दे रखा है। तो ये सारे के सारे इसमें टॉपिक कवर हैं। इसमें आपको हर एक चैप्टर का, हर एक क्वेश्चन का डिटेल आंसर सॉल्यूशन में मिलेगा। तो दोस्तों ये मात्र केवल आपको टू डबल नाइन में अवेल कर सकते हैं। कंसेप्चुअल ई बुक है वो भी टू डबल नाइन में अवेल कर सकते हैं। आपको सिंपली बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। इसमें अपना नाम फिल करना है, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी, आपकी जो ईमेल आईडी है वो एक्टिव होनी चाहिए, और आपका फ़ोन नंबर और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। पेमेंट में आप पेटीएम से, फ़ोनपे से, जो भी मोड आपके पास में पेमेंट का है, जैसे net banking, credit card, debit card, तो उस मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही पेमेंट कंफर्म करेंगे आपको डाउनलोड फाइल का लिंक आएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से डाउनलोड नहीं करते हैं दोस्तों तो आपको जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे फिल की है, यहाँ पे एक लिंक जाएगा, वहाँ से भी आप पीडीएफ फॉर्मेट में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इन दोनों ही बुक को ज़रूर अवेल कीजिए। कोई भी इशू है, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मुझे इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिए। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।